वक्त हमारे साथ हैं प्रतिभाश शुकला जो कि कानपूर देहां से MLA बनी हैं क्या कुछ कहना है उनकी इस नई नवेली जीत पर आयो निस जानते हैं हमारी बहनों ने जिनको चूले मिले वह भी आनंदित जिनको नहीं मिले वह चाह रही है कि अप मोदी जी रहेंगे तो हमें आगे से भी गैस का चूला मिलेगा और बेटी और वेटे और नौजवान मच्चों के लिए भी वह लोगों भी साब लोगों बढ़के हिस्सा लिए वो यह चाह रहे थे कि मोदी जी कुछ ऐसा काम करें जो बेरोजगारी दूर हो जाए कि लोगों ने भी आपर बहुत ही विश्वास किया है तो उनके विश्वास को पूरा करने के लिए क्या करेंगे आप ऐसे काम जो कि वो विश्वास आगी तक बना रहे यह तो बहुत ही आसान है कि हम लोग कार्ची से जुड़े वे लोग हैं और कभी घर बैटने वाली बात नहीं की जमीनी स्थर पर जुड़े वे लोग हैं हर जगे हर गरीब कहां जाते हैं हर जोपड़ी वाले के हाँ जाना ज़्यादा पसंद करते हैं जो गरीब हैं उनके साथ मिलकर काम करें मोधी जी भी बहुत बड़ी हाई योजनाए हैं किसानों का करजा माफ होगा किसान भाई आनन्दित हो जाएंगे और हमारा ग्रामीड छेत हैं जब वहाँ किसान सुखी रहेगा तो हम समझते हैं कोई दिक्कत आने वाली नहीं है दूसरा मुद्धा है कि हमारी बहनों की जो गैस की चूले मोधी जी ने दिये हैं उसके लिए भी हमारी सब बहने बहुत ही प्रसंद हैं बिद्वाओं के लिए उन्होंने पेंशन बढ़ा दी एक हजार रुपे कर दी है और उमर का बंदन भी समाप्त का दिया है ये भी बहुत अच्छा गर्वती महिनाओं के लिए उन्होंने छेजार रुपे कर दिया है इस तरह से हमारी बेहनी भी सब इंप्रेस हैं, काम को हम लोग रूट इस तरह पर गाहों गाहों तक ले जाएंगे विपक्षियों के पास कोई मुद्दा ही नहीं बचा, उन्होंने कभी कोई काम ही नहीं किया कहने की बात के लगा है, कि मैं बहुत काम कर रहूं पर उन्ने कोई वर्क नहीं किया सप़ार वस्पा दोनों का बहुत बुरा हाल है और का contribute तो ऐसे भी पिल्कुल डाउन फाल पर है, कभी नहीं नहीं काम नहीं किया सपना चारण साधना प्लस दिली